नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़क्लिक पर Khoj Khabar कार्यक्रम। देश के पांच राज्यों में चुनावी संग्राम बहुत जोरों से चल रहा है। Tamil Nadu सहित बाकी राज्यों में भाजपा खुलकर हिंदू मुसलमान कर रही है। Tamil Nadu में तो हद ही हो गई, वहां पर अन्ना द्रमुक ने, जो भाजपा की संगी साथी है, एक पोस्टर निकाला। चुनावी पोस्टर में अपने विरोधी दल द्रमुक के नेता स्टालिन को हिंदू विरोधी बताया और इसी तरह से केरल में वह श्रीधरन को आगे रखकर हिंदू ध्रुवीकरण का दाव चल रही है। बंगाल में तो विषैला सांप्रदायिक राजनीतिक प्रचार परवान चढ़ ही रहा है। उससे एक बात बहुत साफ हो गई है कि इस समय सत्ताधारी पार्टी के पास चुनाव में खेलने के लिए कार्ड सांप्रदायिक ही है। विकास वैसे भी पेट्रोल और सिलेंडर में जो उछाल आया है उसमें पानी पी रहा है। इसकी राह में जो भी रोड़ा बन रहा है उस पर नकेल कसने, लगाम लगाने, फंसाने के लिए अनगिनत मशीनरियां काम कर रही हैं। अब रोज-रोज का हिसाब अगर लें तब भी सैकड़ों की तादाद में लोग ऐसे मिलेंगे जिन्हें निशाने पे लिया जा रहा है। बॉलीवुड सितारे अनुराग कश्यप, तापसी पन्नू के यहाँ तो आयकर विभाग के छापे चल ही रहे हैं, जिसकी खबरें आपके पास खूब पहुंच रही होंगी। न्यूज़क्लिक पर ईडी का छापा पड़ा, ट्रॉली टाइम्स की नवकिरण के पीछे किस तरह से पुलिस प्रशासन लगी, यह सब हम देख रहे हैं। और शायद यह सब एक बहुत लंबी बड़ी साजिश का हिस्सा है। एक लंबी साजिश चल रही है कि किस तरह से जो विरोध में उठ रहे स्वर हैं, जो लोकतंत्र को बचाने के लिए स्वर उठ रहे हैं या लोकतंत्र को बचाने के लिए जो आंदोलन चल रहे हैं, उनके संगी साथी जो लोग हैं, उनके साथ जो लोग खड़े हैं, कहीं ना कहीं अपनी आवाज उठा रहे हैं, ट्वीट कर रहे हैं, खबरें लिख रहे हैं, वे सब एक साथ निशाने पर हैं। देश में लोकतंत्र और अभिव्यक्ति की आज़ादी पर हमले इतने जगजाहिर, इतने खुलकर हो रहे हैं कि शायद बहुत कम लोगों को हैरानी हुई होगी जब अमेरिका की एक संस्था फ्रीडम हाउस की नई report फ्रीडम in the world 2021 जारी हुई और इसमें भारत की स्थिति बेहद खराब दर्ज की गई।
यहाँ पर इस रिपोर्ट में भारत को आंशिक रूप से फ्री, मुक्त बताया गया और इसमें कहा गया है, मैं इस रिपोर्ट से ही कोट कर रही हूँ, Indian political rights and civil liberties have been eroding since Narendra Modi became Prime Minister in 2014. His Hindu nationalist government has presided over increased pressure on human rights organizations, rising intimidation of academics and journalists, and the spate of bigoted attacks, including lynching aimed at Muslim. यह रिपोर्ट का एक छोटा सा हिस्सा है जो मैंने आपके साथ साझा किया। इस रिपोर्ट में बहुत विस्तार में बताया गया है कि किस तरह से कोरोना काल में मुसलमानों को निशाने पे लिया गया, किस तरह से जो कोरोना काल में लॉकडाउन लगाया गया भारत में, उससे लाखों प्रवासी लोगों पर जो माइग्रेशन हुआ, जो भीषण प्रभाव पड़ा, उसका क्या हिसाब था। तमाम चीज़ों का जिक्र है। कश्मीर भी यहाँ पर है और इस रिपोर्ट में बताया गया है कि भारत में जो हमले हैं वो बहुत तीखे हमले हैं। ऐसा नहीं है कि इस रिपोर्ट ने सिर्फ भारत को ही निशाने पर लिया, इस रिपोर्ट ने अमेरिका को भी निशाने पर लिया है और उसने बताया है इस रिपोर्ट में कि किस तरह से अमेरिका में जिस समय ट्रंप का शासन था वहां पर हमला अभिव्यक्ति की आज़ादी पर था, वहां पर किस तरह से विरोधी स्वरों पर सीधे-सीधे निशाना साधा गया था। इस बात का भी उल्लेख किया गया है कि चुनाव हारने के बाद किस तरह से ट्रंप प्रशासन हार मानने को तैयार नहीं था और इसके लिए क्या-क्या वह पैतरे कर रहा था। बहुत तीखी आलोचना अमेरिका पर भी है। फिलहाल भारत की बात करें तो भारत 5 पायदान नीचे खिसका है और निश्चित तौर पर जो लोग भारत में रह रहे हैं, हम सब जानते हैं कि यह खिसकना आखिर क्यों हुआ है। भारत में जो अभिव्यक्ति की आज़ादी है, जो सच बोलने की आज़ादी है, उस पर हमले जितने तीखे हो रहे हैं, शायद उतनी ही बड़ी तादाद में इस हमले से लड़ने के लिए लोग तैयार हो रहे हैं। लोग हिम्मत कहीं भी हारते दिख नहीं रहे। इससे पहले कि हम अभिव्यक्ति की आज़ादी, मीडिया के हाल पे चर्चा करें, दो अहम चीज़ें। सबसे पहले तो दलित लेबर एक्टिविस्ट शिव कुमार को आखिरकार जमानत मिली। हम सब जानते हैं कि शिव कुमार किस तरह से हरियाणा में लंबे समय से मजदूरों के बीच काम कर रहे थे।
और उन्हें पकड़ा गया। सबसे पहले नवदीप कौर की गिरफ्तारी हुई थी, जो कुंडली में काम कर रही थी और मजदूर और किसानों को साथ लाने की कोशिश कर रही थी। और उस समय से शिव कुमार के बारे में भी बहुत कम ही सही, लेकिन चर्चा था। और वहां पर यह भी सामने आया था कि किस तरह से शिव कुमार पर भीषण बर्बर यातना दी गई, उन पर अत्याचार किया गया, उनकी हड्डियां तोड़ दी गईं, नाखून उखाड़ लिए गए थे और यह नौजवान दलित एक्टिविस्ट बहुत संकट में थे। इनको जिस तरह से जमानत मिली है, इससे थोड़ी राहत मिलती है, लेकिन वहीं गुजरात में जिस तरह से दलित आरटीआई एक्टिविस्ट को, सूचना के अधिकार कार्यकर्ता को उनके घर के अंदर घुसकर मार डाला गया, वह दिल दहलाने वाली घटना है। गुजरात के भावनगर में रहने वाले 50 वर्षीय अमराभाई बुरोचा को कथित तौर पर दबंग जातियों के लोगों ने सरेआम मार डाला। उनकी बेटी को भी घायल किया। उनकी बेटी ने बाकायदा वीडियो जारी किया है जिसमें उन्होंने बताया है कि किस तरह से दबंग जातियों के लोगों ने उनको, उनके पिता को निशाने पे ले रखा था। वे लंबे समय से कोशिश कर रहे थे कि यह दलित परिवार यहाँ से हट जाए, अपनी ज़मीन छोड़ दे, लेकिन वे एक कड़ी लड़ाई लड़ रहे थे यहाँ पर। एक तरफ अभिव्यक्ति पर बहुत तीखा हमला है, वहीं इस हमले से लड़ने के लिए तमाम लोग लामबंद होते दिखाई दे रहे हैं, लेकिन इसमें जो बड़ी संख्या में लोग आ रहे हैं वे नौजवान हैं, नौजवान पत्रकार भी। ऐसे ही एक बेबाक पत्रकार हैं मनदीप पुनिया। मनदीप पुनिया का नाम आपने उस समय सुना होगा जिस समय किसान आंदोलन के बीच से इनकी गिरफ्तारी हुई। नौजवान मनदीप पुनिया ने बताया कि उन्हें इस बात का बहुत फक्र है कि वह तिहाड़ से रिपोर्टिंग करने का हौसला रख पाए। उसकी वजह उन्होंने बताई हमें कि जिस समय पुलिस उनको थर्ड डिग्री का टॉर्चर दे रही थी, पिटाई कर रही थी, तब वह लगातार उनको धमका रही थी कि अब तुम तिहाड़ से ही रिपोर्ट करना। और उस समय मनदीप ने मन में ठाना कि वह अपनी बीट तिहाड़ कर लेंगे और उन्होंने जेल में रहकर, जेल आसपास जो लोग बंद थे उनकी जो यातना थी उसे दर्ज किया। मनदीप बताते हैं कि किस तरह से पत्रकारों पे जो हमले हैं उसे आगे देखकर लड़ा जाना ज़रूरी है, उस पर बात किया जाना बहुत ज़रूरी है। आइए सुनते हैं मनदीप को। सबसे पहले तो आपको बधाई और मुबारक न्यूज़ क्लिक की तरफ से, मेरी तरफ से, कि पत्रकारिता की मशाल जो है उसको आपने ज़िंदा रखा। मनदीप, अभी काफ़ी दिन हो गए आपको बाहर आए, आपने कहा कि आपने जेल में जो देखा उसे लिखेंगे आप। क्या लगता है कि आप बहुत नौजवान हैं, आपने बहुत पत्रकारों को देखा होगा, पढ़ा होगा, इस समय का जो दौर है वो कैसा लगता है जब आप पढ़ रहे थे तब से लेकर अभी तक?
देखिए, वैसे तो मतलब हम बातचीत करते थे और बड़े पत्रकारों से बात करते थे तो वो कहते थे कि कोई स्वर्णिम दौर नहीं पत्रकारिता का रहा। आप लोगों को बहुत मतलब मुश्किल दौरों में पत्रकारिता करते रहना होता है, ग्राउंड जीरो से रिपोर्ट करते रहना होता है। ये जोखिम भरा काम है लेकिन सबसे ज़रूरी काम है। तो उसी की उसी के तहत मैं करता रह, ग्राउंड जीरो से रिपोर्ट कर रहा था। लेकिन मुझे लगता है कि ये दौर सबसे बदतर दौर है। वो इस वजह से है कि जिस हिसाब से जो ग्राउंड जीरो से रिपोर्ट करने जा रहे हैं पत्रकार, उनकी गिरफ्तारियाँ हो रही हैं, उनके ऊपर लाठी डंडे बरसाए जा रहे हैं और जो हमारे काम करने की जगह हैं उनके ऊपर आईटी रेड्स हो रही हैं, हमारा डेटा पुलिस लेकर जा रही है। तो ये ये सारा बिल्कुल डराने वाला और ये ये इशारा कर रहा है कि सबसे बदतर दौर है।
मनदीप, आपको निशाने पे लिया गया उस समय जिस समय आप ग्राउंड से रिपोर्ट कर रहे थे। बहुत सी चीज़ें आपकी रिपोर्ट, बहुत हिम्मत वाली रिपोर्ट्स आपकी थी। आज के दौर में ग्राउंड रिपोर्टिंग बहुत कम हो गई है। ज़्यादा से ज़्यादा जोर इस पर है कि लोग स्टूडियो में रहें, वहाँ से रिपोर्ट करें या सेकेंडरी डाटा। ये आप कैसे देखते हैं कि आप अपना बतौर पत्रकार कैसे भविष्य देखते हैं?
देखिए, मुझे लगता है कि सबसे ज़रूरी तो ग्राउंड जीरो से रिपोर्ट करना ही होता है। विश्लेषण की एक अपनी महत्वता होती है, लेकिन सबसे ज़रूरी तो जो ग्राउंड जीरो पर जो कुछ हो रहा है, जिसको सरकार भी दबाना चाह रही होती है, वो सब लेकर आना सबसे ज़रूरी होता है। और वो बतौर पत्रकार मैं आगे भी ग्राउंड जीरो से रिपोर्ट करता ही रहूँगा। अभी का जो दौर है उसमें लोग ज़्यादा स्टूडियो में शिफ्ट हो गए हैं और ग्राउंड जीरो से बहुत कम रिपोर्ट हो रही है। बहुत सारे ऐसे इलाके हैं देश के जिनसे रिपोर्ट ही नहीं हो रही है। वो तो किसान पाँच महीने से प्रोटेस्ट कर रहे थे पंजाब और हरियाणा में, उस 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 समय कोई नहीं दिखा रहा। तो जब दिल्ली में आ गए, जब मीडिया हमारा दिखाना शुरू कर रही है, हम तो पंजाब और हरियाणा में जब प्रोटेस्ट कर रहे थे ग्राउंड जीरो से बहुत सारे पत्रकार उस समय भी रिपोर्ट कर रहे थे। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी तो ग्राउंड जीरो से रिपोर्ट करना ही है। विश्लेषण का एक अपना महत्व है, वो भी होते रहने चाहिए, लेकिन ज़्यादा बड़ी जगह पत्रकारिता में ग्राउंड जीरो से रिपोर्ट करने की होनी चाहिए, रिपोर्टर की होनी चाहिए।
एक व्यक्तिगत सवाल, कभी आपने जब पत्रकारिता शुरू की तो कभी सोचा कि इतनी जल्दी आपको जेल की हवा खानी पड़ेगी, इतनी मारपीट या जो जो कुछ भी हुआ, कभी ये ख्याल भी दिमाग में आपके आया इतने समय से? क्योंकि आपने तो प्रोफेशनल ट्रेनिंग भी ली है, हम सब तो जिस दौर में आए हैं उस समय तो प्रोफेशनल ट्रेनिंग भी पत्रकारिता की नहीं थी, मैंने तो नहीं ली।
जी, मतलब आप मेरा इंटरव्यू कर रही हैं, आपके आपकी रिपोर्टें हम पढ़ते रहे हैं। जब पत्रकारिता संस्थान आईआईएमसी में थे तो हमारे प्रोफेसर भी बताते थे कि आप ये रिपोर्टें पढ़िए, ऐसे पत्रकारिता करिए। तो हाँ, एक पत्रकारिता की ट्रेनिंग से होकर आया हूँ, लेकिन कभी सोचा नहीं था कि पत्रकारिता की जब पढ़ाई कर रहा था कि ऐसा सब कुछ भी होगा। मैंने जो अपना दिमाग में सोचा था कि एक यायावरी की ज़िंदगी जीऊँगा, आराम से ग्राउंड जीरो से रिपोर्ट करूँगा।
मतलब ये शौक शुरू से था कि ग्राउंड जीरो ही करना है, एंकर वैंकर चमकता हुआ नहीं बनना है।
नहीं नहीं, वो बिल्कुल भी नहीं था, बल्कि मेरा तो लिखने वाले मामले में ज़्यादा था। मेरा तो वीडियो में भी, वीडियो फॉर्मेट में भी ज़्यादा दिलचस्पी नहीं रही, मेरे लिखने वाले में था। तो इसलिए मैं जो घुमक घुमक्कड़ पत्रकार रहे हैं देश के, अभिषेक श्रीवास्तव रहे, अतु, अतुल चौरसिया साहब रहे, इन पत्रकार हरतोष बल, इन सबको मैं पढ़ता था। आ, आपको भी मैं पढ़ता रहा हूँ। आपकी मैंने जो सीवर जो कर्मचारी हैं उनके ऊपर जो रिपोर्टें हैं वो पढ़ी, उसके बाद मैंने खुद भी सीवर कर्मचारियों के ऊपर रिपोर्टें लिखी। तो मैं ऐसे ही पत्रकारों को पढ़ता था और वैसा ही मैं, मेरा मेरा भी था कि मैं घुमक्कड़ पत्रकार ही बनूं जो ग्राउंड जीरो से रिपोर्ट करे, लंबी लंबी रिपोर्टें लिखे।
जेल में क्या सीखा आपने?
जेल में मुझे जब जब मैं बिल्कुल ठंडे दिमाग से वहाँ पर बैठा तो शुरू में मुझे लग रहा था कि मैं बड़ा विक्टिम हूँ, लेकिन मैंने जब और लोगों से मुलाकात हुई, किसानों से मुलाकात हुई जिनके शरीर पे बड़ी चोट के निशाने थी, तो मुझे लगा कि मुझसे भी बड़े विक्टिम इस इन जेलों में बंद हैं। और इस मतलब कोई भी आइडिया है या कुछ भी है उसको कैद नहीं किया जा सकता। दीवारें थी कंक्रीट और बिल्कुल मेरा शरीर वहाँ कैद था, लेकिन दिमाग पूरा यही चल रहा था कि बाहर क्या हो रहा है, बाहर लोग क्या, जो जेल में बंद किसान हैं या फिर मजदूर हैं उनके लिए आवाज़ उठा रहे हैं, क्या मेरे लिए आवाज़ उठ रही है, वो सारा था। और इसलिए मैंने, मेरे को लगा कि जो यहाँ पर किसान बंद हैं इन सब की भी आवाज़ बाहर जानी चाहिए, तो मैं क्यों ना इनकी इनकी इनके जो बात हैं वो मैं अब लिख लूँ कहीं और बाहर जाके एक रिपोर्ट के तौर पे पेश करूँ। वही मैंने किया और वो रहा, ठीक रहा मेरा, मैं एक रिपोर्ट के तौर पे मैंने प्रस्तुत किया।
उसको जो आपने लिखा अपने पैर पर और बाकी जगहों पे, तो उसको वो वो कहाँ से दिमाग में आया कि ऐसे भी आप डॉक्यूमेंट कर सकते हैं? ये तो कोई प्रोफेशनल संस्थान सिखाया नहीं होगा आपको।
ये बस एक मौके का होता है। मुझे लगता है कि पत्रकार क्रिएटिव लोग होते हैं, वो कितनी भी मुश्किल परिस्थितियाँ हों, अगर वो हार्डकोर पत्रकार हैं तो वो ढूंढ लेते हैं तरीके अप पत्रकारिता करने के। और मेरे दिमाग में वो बहुत चुभ रहा था कि अब तो तिहाड़ से रिपोर्ट करना, तिहाड़ से पत्रकारिता करना, तुम्हारे जैसे पत्रकार बहुत रगड़े हैं। तो मुझे लगा कि ये मेरी एक जो पत्रकार आइडेंटिटी है उसके ऊपर हमला है।
इसी तरह से एक बहुत अच्छी ज़रूरी रिपोर्ट हमारे सामने आई है। यह रिपोर्ट प्रकाशित की है रिपोर्टर्स कलेक्टिव के पत्रकारों ने। इसे लिखा है दो लोगों ने, सृष्टि जायसवाल ने और श्री गिरीश ने। ये दोनों लोग पूरी तफ्तीश करते हुए छः सात महीने लगाते हुए ये हमारे सामने लाए हैं कि किस तरह से Hindu IT Cell, जी हाँ बीजेपी IT cell नहीं, हिंदू IT cell काम करता है, किस तरह से यह लोगों को निशाने पर लेता है और निशाने पर लेने के बाद उनकी ट्रोलिंग करवाता है। इस समय देश में टूल किट की बहुत चर्चा है। जो लोग ये रिपोर्ट पढ़ें वो देखें कि टूल किट होती क्या है, किस तरह से Hindu IT Cell बाकायदा टूल किट जारी करता है, ट्रेनिंग करता है अपने कार्यकर्ताओं की कि लोगों की ट्रोलिंग की जाए। किसी का कोई ट्वीट है, किसी का कोई वीडियो है, उस वीडियो के कुछ अंश को लेकर वैमनस्य फैलाया जाए, नफरत का माहौल बनाया जाए। और सिर्फ इतना ही नहीं, वह बहुत मजबूती से कहता है कि उसका टारगेट बहुत साफ रहता है कि लोगों के खिलाफ एफआईआर हो, लोग डरें, लोगों की नौकरियां जाएं, महिलाओं को बलात्कार और बाकी भीषण यौन हिंसा की धमकियां दी जाएं। यह सब कुछ खुलेआम चलता रहता है। और यह सब इसलिए भी चलता रहता है क्योंकि शायद देश के हुक्मरानों को इस तरह का वैमनस्य, इस तरह का खौफ का माहौल बहुत मुफीद लगता है। उन्हें लगता है कि बाकी किसी और मुद्दे पर चर्चा ना हो, सिर्फ और सिर्फ नफरत का माहौल बनाया जाए। और यहाँ पर इस रिपोर्ट में जो अलग-अलग भाषाओं में एक साथ प्रकाशित हुई है, बताया गया है कि भगवान को निशाने पर लेकर, भगवान को बचाने के नाम पर ये सारा का सारा खेल खेला जाता है। जरा सा एक ट्वीट कभी कृष्ण के नाम पर, कभी तीज के नाम पर, कभी किसी भी भगवान के नाम पर, कभी किसी भी त्योहार के नाम पर हो, उसे हिंदू विरोधी घोषित करके उसके खिलाफ एक तरह से जंग छेड़ दी जाती है। इस रिपोर्ट को लिखने वाली सृष्टि जायसवाल बहुत ही नौजवान पत्रकार हैं। जिस समय उनकी ट्रोलिंग शुरू हुई, वह पहली नौकरी में थी, देश के एक बड़े मीडिया संस्थान में नौकरी करती थी। उन्होंने एक फिल्म पर एक छोटा सा ट्वीट किया और उसके बाद उन्हें निशाने पे लिया गया। बहुत दिनों तक वह परेशान रहीं, लेकिन इसके बाद उन्होंने सोचा कि आखिर उन्हें निशाने पे क्यों लिया जा रहा है और यह Hindu IT Cell क्या बला है। इसके बाद उन्होंने पड़ताल करनी शुरू की, जिसमें रिपोर्टर्स कलेक्टिव के लोग जुड़े और यह रिपोर्ट हमारे सामने आई है। इस रिपोर्ट से पता चलता है कि एक ही पैटर्न है, एक ही ढंग से कुछ लोगों को निशाने पे लिया जाता है। कभी वह बड़े नामचीन चेहरे होते हैं, कुणाल कामरा जैसे लोग होते हैं, स्टैंड अप कॉमेडियंस होते हैं, बड़ी वकील होती हैं और कई बार सृष्टि जैसी लड़कियां भी, जिनके फॉलोअर्स भी बहुत कम हैं, लेकिन इस बहाने ध्रुवीकरण किया जाता है, इस बहाने अपनी सक्सेस रेट बढ़ाई जाती है। सृष्टि के खिलाफ भी एफआईआर हुई, एफआईआर है अभी।
जिसका बारे में उन्हें बहुत बाद में पता चला। अक्टूबर में एफआईआर होती है, जनवरी में उन्हें इसकी जानकारी मिलती है। आइए बात करते हैं सृष्टि से और जानते हैं कि कैसे यह रिपोर्ट वो यहाँ तक पहुँचा पाई। सृष्टि, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। आपकी जो स्टोरी है, जो रिपोर्टर्स कलेक्टिव के ज़रिए हमारे सामने आई है, मुझे लगता है ये बहुत अहम स्टोरी है। पहली बार हिंदू IT cell कैसे काम कर रहा है, इसे आप लोगों ने तमाम और साथियों के साथ मिलकर सामने लाई और आपका खुद का जो अनुभव रहा है, आपके ऊपर एफआईआर हुई, उसके बाद आपने पूरा खोजना शुरू किया, थोड़ा ये बताइए कि कितना समय लगा और कैसे हिम्मत मिली? काफ़ी डर गए होंगे आप, तो बहुत नौजवान हैं।
जैसा कि आपने कहा कि काफ़ी मैसिव ट्रोलिंग हुई थी, काफ़ी स्ट्रॉन्ग ट्रोलिंग थी, सो मच सो दैट मुझे अपनी नौकरी गंवानी पड़ी। मेरे माता पिता जी को भी काफ़ी कुछ सहना पड़ा। बात मेरे घर तक पहुंच गई थी। बहुत ही मुश्किल हालात थे। एक महीने तक तो मैं घर से बाहर नहीं निकल पाई थी, including my parents, my family, my sister, काफ़ी लोग बाहर नहीं निकल पाए थे। परंतु जो आपने कहा कि स्ट्रेंथ कैसे मिली, तो आ, मैं इसका क्रेडिट रिपोर्टर्स कलेक्टिव को देना चाहूँगी। इस स्टोरी के ऊपर हम आ, काम कर रहे हैं फॉर मोर देन सिक्स और सेवन मंथ्स नाउ. स्टोरी पे मेरे साथ काम किया है श्री गिरीश जलिहाल, जो कि मेरे साथ एक को ऑथर हैं, along with him mister Nitin Sethi and mister Kumar Sambhav Srivastava. इन लोगों से मैंने अपना स्टोरी का आइडिया डिस्कस किया था uh, पिछले साल after I got trolled and after they supported me. जैसा कि इस स्टोरी में भी मेंशन किया जाता है कि ये जो हिंदू IT cell है, ये आपके शब्दों को आउट ऑफ कंटेक्स्ट पोर्ट्रे करता है। तो जो मेरी ट्वीट थी वो एक एक्टिव ट्वीट नहीं थी, ऐसा नहीं था कि मैं ट्वीट कर रही थी, वो एक रिप्लाई था। वो एक रिप्लाई था एक और ट्विटर हैंडल को about a Netflix movie called Krishna and his Leela. It was in context of that, but इसका पूरा कंटेक्स्ट जो है शेयर नहीं किया गया। बिना पूरा कंटेक्स्ट शेयर किए हुए, बिना मुझे पूछे हुए कि इसका मतलब क्या है, क्या इसका, क्या मैं डेलिबरेटली मैलिशियसली इंटेंशन है,
क्या इससे पहले भी किसी आपके ट्वीट पर कितने कितने फॉलोअर्स आपके ट्वीट पर थे, ट्विटर हैंडल पर आपके थे?
कभी भी आई थिंक बहुत कम फॉलोअर्स थे। वो अकाउंट तो मैं डिलीट भी कर चुकी हूँ। And I was just a city reporter. मैं बहुत ही लोकली, uh, मैं ज़्यादा ट्वीट भी नहीं करती थी। You know, it was a very, it was I I was not very popular और एनीथिंग ऑन ट्विटर, मतलब बहुत कम फॉलोअर्स थे, मुझे तो याद भी नहीं है। जो वो ट्वीट ट्वीट का रिप्लाई था, that was I think retweeted eleven और twelve time, I don't remember number, but it was just in two digits. उसके बाद वो ट्वीट डिलीट कर दी गई थी, तो it could not reach out many people as perceived. Hindu IT cell ने उसका स्क्रीनशॉट शेयर किया, that screenshot reaches reach the people. So it was not me who actually propagated that message, it was those people who actually.
Hindu IT cell.
ये स्टोरी मैंने इसलिए नहीं की बिकॉज़ मुझे इस IT cell ने टारगेट किया था। फिर तभी मैंने अपने बारे में भी स्टोरी में कुछ नहीं लिखा है। अगर आप इसे पढ़ेंगे तो there is just one एक ही लाइन है जिसमें मैंने डिस्क्लोज़ किया कि हाँ मुझे भी इसी IT cell ने ट्रोल किया था, परंतु मैंने ये स्टोरी इस IT cell के लिए इसलिए की है because I felt very curious as a journalist. मेरे अंदर एक बहुत क्यूरोसिटी थी कि कैसे ये फंक्शन करते हैं, how do they find people और सिमिलर पैटर्न में कैसे ट्रोल करते हैं। इनफैक्ट अगर आप स्टोरी पढ़ेंगे तो आप उसमें ये भी पाएंगे कि उस पर्टिकुलर स्टोरी में जो ट्रोल्स हैं, जो ह्यूमिलिएटिंग वीडियो बनाई जाती है लोगों के लिए, even that humiliating video is also identical. जो uh, आप सुष्मिता सेना के ट्रोल्स की देखेंगे, सो अभी यूट्यूब ने उनको सस्पेंड कर दिया है, but we still have the videos with us.
जी।
So अगर आप वो वीडियोस देखेंगे तो उसमें आप पाएंगे कि even that troll is similar. So आप समझ सकते हैं किस uh, हिसाब तक ये पूरी मशीनरी जो है वो सेटअप की गई है।
लेकिन नौकरी क्यों गई? आप तो हिंदुस्तान टाइम्स में नौकरी करती थी, इसका नौकरी से क्या रिश्ता था?
So basically basically Hindu IT cell targets, uh, they know what are the soft targets. So what they will do is, because they say that uh, they want to teach the, the person a lesson. So lesson कैसे टीच कर सकते हैं? या तो उनको जेल पहुंचा सकते हैं, या तो they will target the occupation of the person, they will target each and every identity of that person.
hmm.
Uh, तो जहाँ पे मैं काम करती थी वहाँ पर they started tagging that organization in the tweets. So that is how they got to know about it. Otherwise मैंने खुद से उनको इन्फॉर्म कर दिया था पहले, before they could tell. I told them that there is this kind of trolling that is happening, but
तो क्या उन्होंने कोई मदद की आपकी?
um, उस पॉइंट पे तो मैम कोई मदद नहीं की, पर मैं इस बारे में ज़्यादा डिस्कस नहीं करना चाहूँगी because it's a difficult thing for me and overall despite everything I respect them, but अभी socio political situation of India is such that nobody is actually you know कोई भी इतना जोखिम उठाने को तैयार नहीं।
हम्म हम्म हम्म। hmm. कोई इतना जोखिम उठाने को तैयार नहीं है। ये तमाम जो आवाज़ें हैं जो हमारे इर्द गिर्द बहुत असंगठित रूप से, बहुत बड़े मीडिया प्लेटफॉर्म से नहीं, छोटे-छोटे प्लेटफॉर्म से सामने आ रही हैं, शायद यह लोकतंत्र को बचाने वाली, लोकतंत्र को जिंदा रखने वाली आवाज़ें हैं। और सबसे ज़रूरी बात इनमें है कि इनमें बहुत विविधता है। कोई दलित मूल का है, कोई दूसरे मूल का है, कोई हिमाचल का रहने वाला है, कोई केरल का रहने वाला है। अलग-अलग जगहों से लोग सिर्फ भारतीय नागरिक होने का दायित्व पूरा करना चाहते हैं। वे मानवता के साथ जिंदा रहना चाहते हैं। यहाँ पर यह देखना बहुत ज़रूरी है कि ये तमाम लोग हर पक्ष के साथ बहुत मुलायमियत के साथ व्यवहार करना चाहते हैं। इतने तीखे हमले के बावजूद उनके दिलों में नफरत नहीं है और शायद यही भारत का मूल स्वभाव और मूल आत्मा है। आप यूं ही देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए न्यूज़ क्लिक, ताकि सच को जिंदा रखने की हमारी कोशिश जिंदा रहे। शुक्रिया।